Hello students, welcome to the channel Rachana Maths Solutions. इस वीडियो में हम लोग सीख रहे हैं first year engineering semester one का Mechanics सब्जेक्ट, जिसमें हमने चैप्टर स्टार्ट किया है इक्विलिब्रियम और ये उसका लेक्चर सिक्स है। इक्विलिब्रियम इस चैप्टर में हमें क्या करना है, कोई भी अगर डायग्राम दी हुई है उस डायग्राम के अंदर support reaction find out करने होते हैं और support reaction find out करने के लिए जो भी डायग्राम दी होती है वो हमें उसका फ्री बॉडी डायग्राम निकालना होता है और उस फ्री बॉडी डायग्राम पर इक्वेशंस ऑफ इक्विलिब्रियम ये यूज़ करने होते हैं या फिर कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम यूज़ करनी होती है। ठीक है, तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन दिया है, a man raises a twelve K G joist, joist को आप लोग एक पोल कंसिडर कर सकते हो of length four metre by pulling the rope, find the tension in the rope, the reaction at A. ठीक है, तो इसका मतलब सिंपल क्वेश्चन है, एक आदमी है जो कि पोल को रेज कर रहा है by pulling the rope, rope has inclination of twenty five degree with the pole and the pole has itself inclination of forty five degree with the ground. The pole is rotating at point A, यानी कि पॉइंट ए पर कैसा रहेगा, हिंज सपोर्ट रहेगा। टोटल लेंथ कितना है पोल का, फोर मीटर है, यानी कि उसका सेल्फ लोड कहाँ से पास होगा, उनके सेंटर वाले पॉइंट से, यानी कि यहाँ से टू मीटर रहेगा और ऊपर से कितना रहेगा, टू मीटर रहेगा। उस सेंटर वाले पॉइंट से पोल का यानी कि जॉइस का टोटल लोड एक्ट होगा, that is twelve के जी। ठीक है, इतना क्लियर हो गया। अभी देखो, अगर पोल का इंक्लिनेशन यहाँ से फोर्टी फाइव डिग्री है तो मैं अगर बी पॉइंट पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन निकाल देता हूँ ऐसा, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ये जेड हो जाएगा, जेड यानी कि अल्टरनेट एंगल हो जाएगा, यानी कि यहाँ से ये टोटल एंगल कितना हो जाएगा, ये भी फोर्टी फाइव डिग्री का हो जाएगा, जिसमें से रोप का पोल के साथ एंगल कितना है, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डिग्री। इसका मतलब इस रोप का या फिर ये जो, यो जो भी टेंशन फोर्स है ना, उसका उस ग्राउंड के साथ एंगल कितने का डिग्री का हो जाएगा, ट्वेंटी डिग्री का, क्योंकि ये टोटल फोर्टी फाइव है ना, तो फोर्टी फाइव में से ट्वेंटी फाइव चला जाएगा तो ये कितना बचेगा, ट्वेंटी डिग्री बचेगा। यानी कि रोप का ग्राउंड के साथ कितने डिग्री का एंगल बनेगा, ट्वेंटी डिग्री का एंगल बनेगा। ठीक है, तो ये जो भी डायग्राम के बारे में हमने डिस्कस किया उसको कहते हैं फ्री बॉडी डायग्राम। तो इसका हमें क्या करना होगा, फ्री बॉडी डायग्राम बनाना होगा। तो सबसे पहले फ्री बॉडी डायग्राम बनाने से पहले भी क्या लिखना होगा, टू फाइंड support reaction, ऐसा लिखना होगा हमें। तो ये क्वेश्चन डाला, उसके बाद ये लिखा टू फाइंड support reaction. ठीक है, टू फाइंड support reaction इतना लिखना है। टू फाइंड support reaction लिखने के बाद क्या करेंगे हम लोग, ड्राइंग फ्री बॉडी डायग्राम ऐसा लिखना होगा, drawing free body diagram F B D. तो मैंने यहाँ पर एक रेक्टेंगल निकाला और एफ रेक्टेंगल के अंदर क्या निकाला है, सिर्फ एफ बी डी ये वर्ड निकले लिखे। ठीक है, आप लोगों को क्या करना है, ये जो भी डायग्राम के बारे में एफ बी डी अभी डिस्कस किया था वो एक्चुअल एफ बी डी diagram यहाँ पर इस रेक्टेंगल के अंदर कंसिडर करनी है या फिर ड्रॉ करनी है। तो इसका एफ बी डी मैंने तो निकाला था, जो कि मैंने दूसरे पेज पे निकाला है, वो मैं यहाँ पर बताता हूँ और उसको एक्सप्लेन भी कर देता हूँ। देखो एफ बी डी इस तरीके से रहेगी, पॉइंट ए के ऊपर हिंज सपोर्ट आया है तो यहाँ पर एच ए और वी ए ये सपोर्ट रिएक्शन हो गए। तो देखो यहाँ पर एच ए और ये वी ए ये दो support reaction दिखा है पॉइंट ए के ऊपर। पोल ए कितने डिग्री पे इंक्लाइंड है, 45 डिग्री पे इंक्लाइंड है, तो वो भी दिखाया। और उसके सेंटर वाले पॉइंट से, यानी कि यहाँ से कितना मीटर दूर, टू मीटर दूर, और ऊपर से भी टू मीटर दूर, यानी कि सेंटर वाले पॉइंट पे पोल का टोटल लोड एक्ट कर रहा है that is twelve के जी। लेकिन हमें में हमें फ्री बॉडी डायग्राम में कभी भी लोड के जी में नहीं लिखना है, न्यूटन में लिखना होता है। तो के जी इस यूनिट को 9.81 से अगर इंटू कर दे तो हमें क्या हो जाएगा, न्यूटन में उसकी मैग्नीट्यूड मिल जाएगी। यानी कि ट्वेल्व के जी कितना हो रहा है न्यूटन में, one one seven point seven two newton हो गया, ठीक है। और ये रोप कितनी डिग्री इंक्लाइन थी ग्राउंड के साथ, ट्वेंटी डिग्री इंक्लाइन थी, ये मैंने बताया था, तो वो मैंने डायरेक्टली यहाँ पे लिख दिया। और बी पॉइंट पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन बना दी जिससे हम लोग ग्राउंड के साथ कंसिडर कर सकते हैं। इतना क्लियर हो गया डायग्राम। अभी क्या करेंगे, इसका यहाँ इस डायग्राम को कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम यूज़ की जाएगी, ठीक है। तो देखो ये पिछले वाले इस पेज का काम हो गया हमारा, तो इसको कर देता हूँ साइड में। ये इस एफ बी डी की, ये जो रेक्टेंगल में एफ बी डी लिखा है उसके जगह पे आपको ये, ये वाला डायग्राम कंसिडर करना है, ठीक है। तो उसको अभी हम लोग कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम या फिर इक्वेशन ऑफ इक्विलिब्रियम यूज़ करेंगे। That is क्या होती है, सबसे पहले कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम क्या होती है, summation F of X is equal to zero. Let summation F X is equal to क्या किया, जीरो किया। अभी इस डायग्राम में कितने हॉरिजॉन्टल फोर्सेस है, ये एच ए एक हॉरिजॉन्टल फोर्स है तो वो आएगा पहले, एच ए लिखा, एच ए लिख दिया। अभी देखो ये टी ए फोर्स इंक्लाइन है which is acting in third quadrant, तो इसका एक्स कंपोनेंट कैसे होगा, नेगेटिव होगा, तो माइनस टी कॉस ट्वेंटी लिखना होगा, क्योंकि टी इस फोर्स का, का एंगल कितना डिग्री है, ट्वेंटी डिग्री है ना, which is which is with with respect to X axis, तो ये क्या होगा उसका component minus T cos twenty. इतना क्लियर हो गया। इसके अलावा डायग्राम में कोई हॉरिजॉन्टल फोर्स है क्या, नहीं है, तो इज इक्वल टू क्या करेंगे, इज इक्वल टू जीरो लिखेंगे। इतना समझ में आया। तो देयरफॉर ये क्या हो जाएगा, H A is equal to T cos twenty रहेगा, और इसको लिखा equation number one. H A is equal to कितना लिखा, टी कॉस ट्वेंटी लिखा। उसके बाद क्या करना होगा, and summation F Y is equal to zero, यानी कि second condition of equilibrium use कर रहे हैं अभी, यानी कि सारे वर्टिकल फोर्सेस का एडिशन कितना होगा, जीरो होगा। तो ये वी ए ऊपर की तरफ जाएगा, वी ए ऊपर की तरफ लिखा माइनस वन वन सेवन पॉइंट कितना लिखा, सेवन टू, ये वाला फोर्स वर्टिकली एक्ट हो रहा है ना, और ये टी, ये जो रोप के अंदर आया हुआ फोर्स है उसका भी एक वर्टिकल कंपोनेंट होगा, वो कितना होगा, माइनस टी साइन ट्वेंटी। इतना क्लियर हुआ। इसके अलावा और कोई वर्टिकल फोर्स है क्या डायग्राम के अंदर, ये वी ए और ये दूसरा वाला और इसका वाला वर्टिकल कंपोनेंट टी साइन ट्वेंटी। इतना क्लियर हो गया। इज इक्वल टू कितना लिखेंगे, इज इक्वल टू जीरो लिखेंगे। तो यहाँ से राइट साइड में कौन चला जाएगा, one one seven point seven two, ये राइट साइड में पुट करता हूँ, तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में V A minus T sine twenty और राइट साइड में क्या लिखना होगा, one one seven point seven two, इसको लिख देता हूँ इक्वेशन नंबर टू। इसके बाद क्या करेंगे, तीसरी कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम यूज करेंगे, that is summation of moment of all forces about any point is equal to zero होता है। तो वो मोमेंट वाला पॉइंट मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, पॉइंट ए ले लेता हूँ, ठीक है। एंड लिखा Summation of moment of all forces about point A consider किया इज इक्वल टू ज़ीरो. तो एच ए और ये वी ए ये दोनों फोर्सेस पॉइंट ए से जा रहे हैं ना, तो उनका मोमेंट कैसा होगा, ज़ीरो ही होगा, ठीक है। तो इसका मतलब उनका मोमेंट नहीं आ जाएगा। और ये देखो ये one one seven point seven two ये फोर्स अबाउट पॉइंट ए कैसा घूम रहा है, क्लॉकवाइज घूम रहा है, क्लॉकवाइज घूम रहा है तो उसका नेचर कैसा होगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये one one seven point seven two ये फोर्स लिखा इन टू, अभी क्या करना है, ये जो देखो one one seven point seven two ये फोर्स वर्टिकली डाउनवर्ड ऐसा चला जाएगा, और तो उसका ये डिस्टेंस रहेगा ना, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, इस फोर्स के लाइन ऑफ एक्शन का परपेंडिकुलर डिस्टेंस पॉइंट ऐसे इतना आएगा, ये जो मैंने ऐसे दिखा रहा हूँ डॉटेड में, वो कैसे निकाल सकते हैं सिंपली, यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, टू है, ठीक है। तो ये डिस्टेंस टू हो गया, ये एंगल कितना है फोर्टी फाइव डिग्री, तो ये हॉरिजॉन्टल वाला डिस्टेंस आ रहा है ना ये, तो अगर हॉरिजॉन्टल वाला डिस्टेंस आ रहा है तो उसके लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, कॉस यूज़ करेंगे। जैसे हम लोग फोर्स को यूज़ करते हैं वैसे ही हम लोग, मुझे ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना होगा। ये डिस्टेंस एक्स एक्सिस पे आया हुआ है और एक्स एक्सिस पे क्या यूज़ करते हैं, कॉस यूज़ करते हैं इसका। और ये इंक्लाइन लेंथ कितनी दी है, टू दी है, तो इसका मतलब ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, सिंपली टू कॉस फोर्टी फाइव हो जाएगा। कितना हो जाएगा, टू कॉस फोर्टी फाइव। तो one one seven point seven two into कितना करना होगा, two cos forty five, that is the, it is the perpendicular distance for one one seven point seven two force line of action from point A. कितना है वो distance, two cos forty five, two cos forty five. इतना क्लियर हो गया। इसके बाद क्या करेंगे, अभी देखो ये टी, इसके ये जो टी फोर्स है, टी फोर्स है, अननोन फोर्स है, जो रोप के अंदर आया हुआ फोर्स जिसको हमने टी माना है, उसके दो कंपोनेंट हो गए। एक कंपोनेंट ऐसा उल्टा घूमेगा ना, उल्टा यानी कि एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा अबाउट पॉइंट है, तो उसको क्या लिखूंगा मैं, माइनस टी कॉस ट्वेंटी। ये हो गया फोर्स कंपोनेंट की वैल्यू। ये क्या हो गया, फोर्स के कंपोनेंट की वैल्यू हो गई। माइनस क्यों, क्योंकि वो फोर्स एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है अबाउट पॉइंट है। इन टू, अभी क्या करना है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस ढूंढना है। देखो ये मैंने वर्टिकल लाइन निकाली, ये मैंने एक इमेजिनरी वर्टिकल लाइन निकाली, ये डिस्टेंस मुझे फाइंड आउट करना है, क्योंकि हॉरिजॉन्टल फोर्स तो वो ऐसा जाएगा ना, ऐसा उल्टा घूमेगा, उसका ए पॉइंट से परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये रहेगा जो अभी मैंने पेंसिल से ड्रॉ किया है इतना। तो ये टोटल लेंथ कितनी है ए बी की, टोटल लेंथ ए बी की कितनी है, फोर थी। ये एंगल कितना है, फोर्टी फाइव डिग्री, और ये डिस्टेंस निकालना यानी कि ये तो वर्टिकल डिस्टेंस हो गया ना, तो ये फोर कितना लिखना होगा, फोर साइन फोर्टी फाइव लिखना होगा। कितना टोटल डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक का इंक्लाइन डिस्टेंस कितना है, फोर है, एंगल कितना है, फोर्टी फाइव डिग्री। मुझे ये वर्टिकल डिस्टेंस निकालना है, यानी कि वाई एक्सिस से निकालना है ना, वाई एक्सिस पर आया हुआ डिस्टेंस निकालना है, तो उसको क्या करूँगा, फोर साइन फोर्टी फाइव। फोर्स को जैसे रिजॉल्व करते हैं उसी तरीके से ये वर्टिकल डिस्टेंस हम लोग को फाइंड करना है, ठीक है, हम लोगों को फाइंड करना है। तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, फोर साइन फोर्टी फाइव हो जाएगा। इतना क्लियर हो गया। उसके बाद अभी देखो इसका वर्टिकल कंपोनेंट बी, बी पॉइंट से वर्टिकली डाउनवर्ड रहेगा, जिसका कंपोनेंट का नेचर कैसा रहेगा, अबाउट पॉइंट है घूमने का प्लस रहेगा, क्लॉकवाइज रहेगा। तो इसके कारण क्या लिखेंगे, प्लस टी साइन ट्वेंटी, ठीक है, इन टू। अब ये साइन ट्वेंटी करने पर ये डिस्टेंस फाइंड आउट करना है ना मुझे, ये वाला डिस्टेंस, वो कितना होगा, फोर कॉस फोर्टी फाइव होगा। क्यों फोर कॉस फोर्टी फाइव? देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस है अगर वर्टिकली डाउनवर्ड जाता है तो, और ये वाला डिस्टेंस किस एक्सिस पे आया हुआ आया हुआ है, एक्स एक्सिस पे लग रहा है ना, इंक्लाइन डिस्टेंस कितना है, फोर है, ये एंगल कितना है, फोर्टी फाइव, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा सिंपली फोर कॉस फोर्टी फाइव, ठीक है। तो into T cos T sine twenty into four cos forty five रहेगा। इतना क्लियर हो गया। देखो ये फोर्सेस का मोमेंट ले लिया, टी फोर्सेस के दोनों दोनों कंपोनेंट्स का मोमेंट ले लिया, इज इक्वल टू कितना करना है मुझे, जीरो करना है, ठीक है। इतना समझ में आया। चलो अभी यहाँ पर देखो किसको कैलकुलेट कर सकते हैं हम लोग, ये टी ही अननोन है, बाकी सब कुछ कैलकुलेट कर सकते हैं, ये माइनस में है और ये प्लस में है, और ये one one seven point seven two into two cos forty five, ठीक है। तो ये सब कुछ कैलकुलेट करने पर टी की वैल्यू हमें यहाँ से मिल जाएगी। तो ये टी की वैल्यू कितनी आती है वो मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ। देखो ये सब कुछ कैलकुलेट करने पर टी वाला टर्म कितना आ जाता है, minus one point six nine T आ जाता है। और ये पहला वाला टर्म कितना आ जाता है, पहला वाला टर्म की वैल्यू कितनी आ जाएगी, one sixty six point forty eight. ये लिखा मैंने one sixty six point forty eight लिखा, इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, जीरो। ये माइनस वाला टर्म राइट साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, one sixty six point forty eight is equal to one point six nine T. तो यहाँ से मुझे टी की वैल्यू मिल जाएगी, टी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, one sixty six point forty eight, one sixty six point forty eight upon one point six nine, ठीक है। तो देयरफॉर यहाँ से टी की वैल्यू कितनी मिल रही है हमें, one sixty six point forty eight upon one point six nine करने पर one sixty six point forty eight upon one point six nine कर दिया। तो यहाँ पर हमें टी की वैल्यू मिल रही है ninety eight point five zero eight eight मिल रही है ना, ninety eight point five zero eight eight, तो हम लोग उसको ninety eight point five one लिख सकते हैं, ninety eight point five one लिख दिया, ninety eight point five one unit क्या रहेगा, न्यूटन रहेगा। टी की वैल्यू आ गई, टी से हम लोग क्या निकाल सकते हैं, एच ए निकाल सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन वन, और from equation two V A निकाल सकते हैं, ठीक है। तो देयरफॉर डायरेक्टली लिखा है मुझे यहाँ पर फ्रॉम इक्वेशन वन, टी हमें पता है, तो डायरेक्टली मुझे क्या लिखना है यहाँ पर, एच ए लिखना है। एच ए कितना होगा, देखो इक्वेशन वन में क्या लिखा था, T cos twenty equal to, ये जो इक्वेशन आया था टी कॉस ट्वेंटी मुझे फाइंड आउट करना है, वही वैल्यू क्या हो जाएगी, एच ए के लिए वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। इतना क्लियर हो रहा है। और वो इक्वेशन की वैल्यू कितनी लिखी है हम लोगों ने, वन लिखी है। तो टी की वैल्यू कितनी आई थी, ninety eight point five one आई थी ना, उसको किससे इंटू करना है, कॉस ट्वेंटी से इंटू करना है, ninety eight point five one into by cos twenty, cos twenty कर दिया, ठीक है। तो कितना आंसर आया उसका, ninety two point five six nine है, तो उसको लिख सकता हूँ मैं ninety two point five seven लिख सकता हूँ। ये लिखा ninety two point five seven.
five seven newton. And from equation two लिखना है अभी, फ्रॉम इक्वेशन टू डायरेक्टली लिखना है वी ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, V A is equal to from equation two. Equation two देखो यहाँ पर लिखा है, ये minus T sine twenty right side जाएगा तो क्या हो जाएगा, उसकी वैल्यू प्लस हो जाएगी। तो राइट साइड में already one one seven point seven two ये वैल्यू है, तो उसमें वो आंसर ऐड करना होगा। One one seven point seven two में ऐड क्या करना होगा, टी साइन ट्वेंटी ऐड करना है, जिसमें टी की वैल्यू कितनी है ninety eight point five one sine twenty, ठीक है। ये साइन ट्वेंटी लिखना होगा राइट साइड में। इक्वल टू करने पर उसका आंसर कितना जाता है one fifty one point four one, one fifty one point four one ये आंसर आता है, वो लिखना होगा फिर यहाँ पर one fifty one point four one unit रहेगा न्यूटन। तो ये वी ए आ गया, ये एच ए आ गया, वी ए और एच ए आने पर हम लोग उससे क्या बना सकते हैं, आर ए निकाल सकते हैं। तो आर ए का फॉर्मूला क्या रहेगा, रूट के अंदर एच ए का whole square plus V A का भी whole square is equal to, फिर वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, एच ए की वैल्यू कितनी थी ninety two point five seven का स्क्वायर प्लस वी ए की value one fifty one point four one और ब्रैकेट के बाहर उसका स्क्वायर, ठीक है। इसको कैलकुलेट करने पर आर की वैल्यू कितनी आती है चेक कर लेते हैं हम लोग। देखो ये कैलकुलेट करने पर आंसर कितना आ रहा है, आ रहेगा one seventy seven point four six six ये आ रहा है ना, तो फोर सिक्स सिक्स है यानी कि मैं उसको फोर सेवन लिख सकता हूँ, one four one seventy seven, one seventy seven point four seven newton. इतना क्लियर हो गया। यहाँ से हमें क्या मिला, आर ए मिला। इससे इसके बाद हम लोग थीटा ए भी निकाल सकते हैं। थीटा यानी कि क्या हो जाएगा, इंक्लिनेशन हो जाएगा, एंड लिखा and theta A is equal to tan inverse of ऊपर क्या लिखना होगा, V A upon H A लिखना होगा, V A upon H A is equal to, तो इसकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, टेन इनवर्स वी ए की वैल्यू कितनी थी one fifty one point four one थी और एच ए की वैल्यू कितनी थी ninety two point five seven थी, ठीक है। इसको कैलकुलेट करने पर आंसर कितना आ रहा है देखते हैं फिर। अभी शिफ्ट टेन इनवर्स ये किया one fifty one point four one upon में ninety two point five seven, ninety two point five seven इतना करने पर एंगल कितना आ रहा है देखो fifty eight point five five, तो fifty eight point five six लिख सकता हूँ इसको, fifty eight point five six. और ये एंगल में समेशन एफ ऑफ एक्स और ये एच ए और वी ए दोनों प्लस आए थे ना, इसका मतलब ये एंगल हमारे किस क्वाड्रेंट में रहेगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में रहेगा। तो वहाँ पर यहाँ पर हमें साइड में फर्स्ट एंगल का सिंबल लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर यह हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हो जाता है जिसमें support reaction टी में जो भी टेंशन था वो निकाला, वो कितना था ninety eight point fifty one newton था। एच ए और वी ए ये support reaction निकालने के बाद उनका एक सिंगल फोर्स जो भी बनेगा वो भी आर ए निकाला है, और आर ए का इंक्लिनेशन कितना होगा, वो कौन से क्वाड्रेंट में एक्ट करेगा ये भी निकाला। तो ये इस तरीके से हमारा जो क्वेश्चन था ना आज का पहला वाला क्वेश्चन वो कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद अभी मैं नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहा हूँ।
देखो नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, वो मैंने क्वेश्चन आपके सामने रखा है। क्वेश्चन में क्या दिया है, a man of 800 newton weight stands on a 10 metre long uniform beam A B C D. A B C D ये Beam दी है, यूनिफॉर्म दी है, यानी कि एक ही मटेरियल से बनी हुई है। ऑफ सेल्फ वेट कितना दिया Beam का, 2000 न्यूटन दिया है। The beam is supported by hinge at point B. Point B पर देखो यहाँ पर ये जो पॉइंट बी का सपोर्ट दिख रहा है ना, उस पर हिंज सपोर्ट है Beam के अंदर, ये ऐसा बताया हुआ है उन्होंने। And the rope where one end is attach at point C, ये जो रोप है, रोप से वो Beam सी पॉइंट पे अटैच है। And the other end carries a counter weight W B, weight B, यानी कि जो लोड बी है ना, वेट, यहाँ पर एक पुली लगाई है, जो भी सी रोप, सी पॉइंट पे जो भी रोप है वो दूसरे एंड पे क्या है, वेट डब्ल्यू बी है। इतना ही वो मतलब उस तरीके से वो रोप के ऊपर लोड दिए हुए हैं। Find the value of W B need to keep the beam in horizontal position, ठीक है। तो यहाँ पर support reaction कहाँ पे निकालना है, ये एट पॉइंट बी पर हिंज सपोर्ट है, वो दो support reaction आएंगे एच बी और वी बी वहाँ पर। और ये सी पॉइंट पे ये जो रोप है उस रोप के अंदर आए हुए फोर्स को हम लोग टी कंसिडर करेंगे, वो निकालना है। देखो ये जो पुली है, पुली के लेफ्ट साइड में भी एक रोप का एक पार्ट आया और राइट साइड में भी एक रोप का एक पार्ट आया। और ये इस पुली को, पुली के बारे में कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं दी है ना, तो इसको हम लोग पुली को कंसिडर, कंसिडर करेंगे फ्रिक्शनलेस पुली। अगर फ्रिक्शनलेस पुली कंसिडर किया जाता है तो उसके लेफ्ट साइड में और उसके राइट साइड में ये जो भी दोनों थ्रेड होते हैं ना उसके अंदर सेम ही लोड होता है। तो ये फ्रिक्शन लेस अगर पुली कंसिडर करनी है क्योंकि उसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं दी है, तो लेफ्ट साइड में अगर इस रोप पे टी ए टेंशन है तो उतना ही टेंशन इस डब्ल्यू बी लोड का भी हो जाएगा। इतना क्लियर हो गया। तो सबसे पहले क्या करना होगा, ये जो डायग्राम दी है हमें, हमें, हमें उस डायग्राम का क्या निकालना होगा, फ्री बॉडी डायग्राम निकालना होगा। तो यहाँ पर support reaction find out करना है, तो सबसे पहले लिखा जाएगा टू फाइंड support reaction. इस क्वेश्चन के लिए मैं सबसे पहले क्या लिख दूंगा, टू फाइंड support reaction लिखना होगा, ठीक है। टू फाइंड support reaction लिखा, उसके बाद क्या करेंगे, ड्राइंग फ्री बॉडी डायग्राम, ये स्टेप करनी है तो उसको भी लिख दूंगा ड्राइंग फ्री बॉडी डायग्राम, ठीक है। इतना भी हो गया। उसके बाद क्या करना है मुझे, एक्चुअली ये रेक्टेंगल के अंदर मैंने सिर्फ एफ बी डी ये वर्ड लिखा, उसकी जगह पे इस डायग्राम का फ्री बॉडी डायग्राम आएगा, एक्चुअल फ्री बॉडी डायग्राम आएगा, ठीक है। इतना समझ में आया। अभी देखो इस ए बी सी डी इस Beam का टोटल लोड कितना दिया है, 2000 न्यूटन दिया है। वो सिर्फ वर्ड में दिया था एक क्वेश्चन में, यहाँ पर डायग्राम में वो नहीं दिखाया है, ठीक है। तो हमें वो फ्री बॉडी डायग्राम निकालते हो तो उसका ए बी सी डी इस Beam का क्या निकालना होगा, लोड निकालना होगा। वो लोड कहाँ पे एक्ट करेगा, टोटल लेंथ कितनी दी थी इसकी Beam की, 10 मीटर दी थी ना, तो उसका टोटल सेल्फ लोड 2000 न्यूटन का Beam का कहाँ पे एक्ट करेगा, एग्जैक्टली सेंटर वाले पॉइंट के, यानी कि वो ए पॉइंट से ए के आगे कितना डिस्टेंस होगा, 5 मीटर डिस्टेंस आगे होगा। फ्री बॉडी डायग्राम में सेल्फ लोड एक Beam का दिखाना होगा, ठीक है। तो ये मेन डायग्राम हमारे इस तरीके से, तो उसका एफ बॉडी मैंने यहाँ पर निकाला है इस पेज पर, देखो इस वाले नीचे वाले पेज पर निकाला है एफ बॉडी। ए पॉइंट है, ए पॉइंट पे कुछ नहीं है, ए पॉइंट के आगे कितना मीटर डिस्टेंस, 2 मीटर डिस्टेंस आगे, ये 2 मीटर दिख रहा है ना, तो ए पॉइंट के आगे टू मीटर डिस्टेंस पे मुझे क्या करना है, ये बी पॉइंट लेना है और बी पॉइंट पे मैंने यहाँ पर एच बी और ये वी बी दो रिएक्शन दिखाया है, ठीक है। ए पॉइंट के आगे टू मीटर डिस्टेंस पे, बी पॉइंट के आगे कितना डिस्टेंस लेना है मुझे, सी डिस्टेंस लेना है। देखो ये बी पॉइंट के आगे कितना डिस्टेंस लेना है, सी डिस्टेंस फाइव मीटर छोड़कर, फाइव मीटर छोड़कर सी लिया और सी के ऊपर एक फोर्स है जो कि टेंशन हम लोगों ने कंसिडर किया था, जिसका जो कि कितना डिग्री इंक्लाइन है, सिक्सटी डिग्री पे इंक्लाइन है ना, तो यहाँ पर मुझे सिक्सटी डिग्री लिखना होगा। और डायरेक्शन कैसा कंसिडर किया, किया है हमने, अवे फ्रॉम द पॉइंट, यानी कि ऊपर से काटा है तो, ठीक है। और सी टू डी डिस्टेंस कितना है, C to D distance three metre का, तो यहाँ पर नीचे भी थ्री मीटर का डिस्टेंस दिखाया हुआ है। आदमी ये एट हंड्रेड न्यूटन से लोड होने वाला आदमी ए पॉइंट के आगे कितना डिस्टेंस है, थ्री मीटर डिस्टेंस आगे। अगर ए से यहाँ तक का थ्री मीटर डिस्टेंस है तो ये two thousand, two thousand newton का लोड रहेगा ना Beam के लिए, ठीक है। तो वो कितना डिस्टेंस होगा, ए पॉइंट से फाइव मीटर डिस्टेंस, यानी कि थ्री के आगे सिर्फ मैंने कितना कंसिडर किया, टू मीटर डिस्टेंस कंसिडर कर, कर दिया, ठीक है। तो ये एवरी डायग्राम आप लोगों को समझे होंगे अच्छे तरीके से, जो कि पिछले वाले ऊपर वाले डायग्राम की है, ठीक है। यहाँ पर आदमी का लोड डायग्राम यहाँ पर बनाई है, लेकिन उसका, उसका लोड वैल्यू एट हंड्रेड न्यूटन से फिर एफ बी डी डायग्राम में दिखाया। एफ बी डी में आदमी का फेस मतलब ये फिर वो उस तरीके से ये डायग्राम बनाने की ज़रूरत नहीं थी, ठीक है। तो वो, वो हम लोग फोर्स ही दिखाई देंगे। तो अब ये इस क्वेश्चन का काम हो गया, तो इसको रखता हूँ थोड़ा सा साइड में। अभी हम लोग इसको ही देखेंगे। इस रेक्टेंगल के अंदर जो भी एफ बी डी वर्ड आया ना, उसकी जगह पर आपको ये वाला डायग्राम कंसिडर करना है। अभी हम लोग इस डायग्राम को कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले कंडीशन क्या रहेगी इक्विलिब्रियम की, summation F of X is equal to zero. तो ये मैंने लिखा let summation F X is equal to zero. तो इस डायग्राम के अंदर कितने हॉरिजॉन्टल फोर्सेस आए हुए हैं, इस डायग्राम के अंदर दो ही हॉरिजॉन्टल फोर्सेस आए, ये एच बी और ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में दिखने वाला टेंशन टी, ठीक है, यानी कि रोप के अंदर आया हुआ टेंशन जिसको हम लोगों ने टी कंसिडर किया, जिसको किस क्वाड्रेंट में कंसिडर किया, ये एरो ऊपर दिखाया तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में हो जाएगा। तो ये H B plus T cos sixty हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखना होगा H B plus T cos sixty लिखा इज इक्वल टू कितना, जीरो। इसको लिख दिया इक्वेशन नंबर वन। इसके अलावा कोई हॉरिजॉन्टल फोर्स है ही नहीं ना डायग्राम के अंदर। इसके बाद एंड कर दिया, या फिर एच बी को आगे ऐसा भी कर सकता हूँ, H B is equal to minus T cos sixty कर दिया, इसको इक्वेशन वन कर देते, ऊपर वाले को नहीं, ठीक है, इतना समझा। उसके बाद क्या हो जाएगा, and summation F Y is equal to zero, ठीक है, summation F Y equal to zero. Diagram में देखो वर्टिकल फोर्सेस कौन से कौन से लग रहे हैं, ये वी बी ऊपर की तरफ जा रहा है तो ये वी बी आएगा, माइनस एट हंड्रेड न्यूटन आ जाएगा, माइनस टू थाउजेंड न्यूटन आ जाएगा, और ये plus, plus what T sine sixty हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा डायग्राम में कोई वर्टिकल फोर्स है क्या, नहीं है, तो इज इक्वल टू ज़ीरो। तो लेफ्ट साइड में ये वी बी रहेगा, प्लस टी साइन सिक्सटी हो जाएगा, और टू थाउजेंड और ये eight hundred, twenty eight hundred right side में जाएगा तो वो कैसे हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। इसको लिखा इक्वेशन नंबर टू लिख दिया। इसके बाद summation of moment of all forces about any point कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। And Summation of moment of all forces about any point, तो एनी पॉइंट वाला पॉइंट में कौन सा कंसिडर कर लेता हूँ, बी पॉइंट कंसिडर कर लेता हूँ। About point B is equal to कितना लिया, जीरो लिया। तो ये 800 न्यूटन का फोर्स अबाउट पॉइंट बी कैसे घूमेगा, क्लॉकवाइज घूमेगा। तो यहाँ पे क्या लिखना होगा, 800 इंटू, अभी देखो 800 न्यूटन के फोर्स का बी पॉइंट से यहाँ तक का लाइन ऑफ डिक्शन परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना हो रहा है ना, ये जो कि करली लाइन से मैंने मार्क किया वो कितना है, ए पॉइंट से 800 न्यूटन कितनी डिस्टेंस पर है, 3 मीटर डिस्टेंस पे, और ए से बी कितना डिस्टेंस पर है, 2 मीटर डिस्टेंस पे। यानी कि ये बी से लेकर पॉइंट बी से लेकर 800 न्यूटन की फोर्स के लाइन ऑफ एक्शन तक का डिस्टेंस कितना हो जाएगा, 1 मीटर हो जाएगा ना। तो 800 into 800 newton into one करना होगा, ठीक है। तो 800 ये फोर्स की value into one, perpendicular distance कितना है, 800 न्यूटन की फोर्स के लाइन ऑफ एक्शन का पॉइंट बी से 1 मीटर है, इतना क्लियर है। प्लस उसके आगे प्लस क्यों, क्योंकि टू टू थाउजेंड न्यूटन का फोर्स भी अबाउट पॉइंट भी कैसे घूम रहा है, क्लॉकवाइज घूम, घूम रहा है, तो प्लस टू थाउजेंड इंटू, और ये टू थाउजेंड न्यूटन फोर्स के लाइन ऑफ एक्शन का पॉइंट बी से डिस्टेंस कितना हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक का तो एक है और एक के आगे ये कितना है, दो है, यानी कि कितना हो जाएगा three, plus two thousand into three. इतना समझ में आया। अभी देखो ये इसके दो कंपोनेंट हो गए टी फोर्स के, टी जो फोर्स है अगर उसको रिजॉल्व करेंगे तो उसके दो कंपोनेंट हो गए, एक दो रहेगा T cos sixty, T cos sixty इस A B C D beam से जाएगा यानी कि पॉइंट बी से ही जाएगा तो उसका मोमेंट नहीं आ जाएगा, और दूसरा कैसे रहेगा T sine three, T sine sixty जो पॉइंट सी के अराउंड पॉइंट सी से अबाउट पॉइंट बी कैसे घूमेगा, उल्टा घूमेगा, तो माइनस टी साइन सिक्सटी लिखना होगा इन टू, और उस फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन का पॉइंट बी से डिस्टेंस कितना होगा, फाइव होगा, क्योंकि बी टू सी डिस्टेंस दिया है ना डायरेक्टली फाइव, तो फाइव हो जाएगा, इज इक्वल टू जीरो। इतना क्लियर है। तो यहाँ पर अननोन कौन है, सिर्फ टी साइन सिक्सटी फाइव ये अननोन है ना, तो राइट साइड में कौन चला जाएगा, eight thousand eight hundred plus two thousand into three, ये कितना हो जाएगा सिक्स थाउजेंड, तो राइट साइड में कितना हो जाएगा six thousand eight hundred. Right side में लिखा is equal to, right side में यहाँ से five into sine sixty into T कर सकता हूँ, तो देयरफॉर यहाँ पर टी की वैल्यू क्या हो जाएगी six thousand eight hundred upon five sine sixty, ठीक है। तो इसको कैलकुलेट करने पर आंसर कितना आता है चेक कर लेते हैं, six thousand eight hundred, six thousand eight hundred upon five sine sixty, ठीक है। तो इतना कैलकुलेट करने पर आंसर कितना आ रहा है one five seven zero point three nine, one five seven zero, one five seven zero point three nine, unit क्या रहेगा न्यूटन, ठीक है। इसको अंडरलाइन कर दिया, टी मिल गया। फ्रॉम इक्वेशन वन हमें क्या मिल जाएगा, एच बी मिल जाएगा ना, देयरफॉर डायरेक्टली ऐसा लिखना है, फ्रॉम इक्वेशन वन लिखना है, मुझे क्या मिल जाएगा एच बी की वैल्यू मिल जाएगी, तो वो मुझे वैल्यू डायरेक्टली लिखनी है।
तो एच बी की वैल्यू काउंट करने पर कितनी आ जाती है, one minus one five seven zero point three nine cos sixty किया था ना ये इक्वेशन में, देखो यहाँ पर इक्वेशन वन में माइनस टी की वैल्यू पुट की और बाजू में कॉस सिक्सटी, तो माइनस टी की वैल्यू पुट की बाजू में कॉस सिक्सटी, ये कैलकुलेट करने पर आंसर कितना आ रहा है minus seven eight five point one nine one nine five. तो उसको क्या कर सकते हो, नाइन को अगर जीरो पुट कर दो तो राउंड अप करने पर कितना हो जाएगा minus seven eight five twenty, minus seven eight five point two zero unit क्या रहेगा, न्यूटन रहेगा, ठीक है। तो ये लिख दिया यहाँ पर minus seven eight five point two zero, ये एच बी हो गया। And from equation two we get, and from equation two, equation two से क्या मिलेगा, वी बी मिलेगा ना, वी बी। तो V B is equal to V B कितना आ रहा है, देखो ये प्लस टी है, राइट साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस टी हो जाएगा, तो two eight double zero, two eight double zero minus हो जाएगा ये टी, राइट साइड जाएगा तो माइनस होगा, लेकिन टी की वैल्यू इटसेल्फ कितनी है, प्लस में आई थी ना, सॉरी प्लस में आई थी, तो minus one five seven zero point three nine, बाजू में क्या साइन सिक्सटी भी रहेगा, तो ये साइन सिक्सटी कर दिया। तो इसके बाद वी बी की वैल्यू कितनी आ रही है, वन डबल फोर जीरो, ठीक है। आगे डेसिमल पॉइंट के बाद जीरो जीरो ही है तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, वन डबल फोर जीरो ही लिख देंगे, one double four zero unit क्या रहेगा, न्यूटन, ठीक है। एच बी मिला, वी बी मिला, एच बी और वी बी मिलने के बाद हम लोग उससे क्या निकाल सकते हैं, आर बी निकाल सकते हैं। देयरफॉर यहाँ पे लिखा R B is equal to, ये क्या होगा रूट के अंदर H B square plus V B square, ठीक है। तो इज इक्वल टू रूट के अंदर एच बी की value that is minus seven eight five point two zero का whole square plus one four four zero का होल स्क्वायर। तो यहाँ से आर बी की वैल्यू कितनी आती है, चेक करो, आर बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी। इतना कैलकुलेट करने पर आर बी की वैल्यू आ रही है हमें one six four zero point one six, one six four zero point one six unit रहेगा इसका न्यूटन, ठीक है। ये आर बी आ गया। आर बी आ जाने के बाद हमें क्या निकालना होगा, थीटा बी निकालना होगा। तो एंड लिखा आगे, N theta B is equal to, theta B का फॉर्मूला क्या रहेगा, theta B is equal to tan inverse of V B upon H B, V B upon ये रहेगा एच बी, ठीक है। तो is equal to tan inverse लिखा, वी बी कितना आया था one double four zero, one double four zero आया था, और नीचे एच बी कितना था, माइनस में था, लेकिन माइनस यहाँ पे पुट ही नहीं करना है, डायरेक्टली उसकी जितनी मैग्नीट्यूड आई थी वही पुट करूँगा seven eighty five point two zero. इसको कैलकुलेट करने पर कितना आंसर आता है चेक कर लेते हैं। शिफ्ट टेन इनवर्स ऊपर कितना है वन डबल फोर जीरो है, ठीक है, तो one double four zero put किया, अपॉन में कितना seven eight five point two zero था, वो उतना कैलकुलेट करने पर एंगल कितना मिल रहा है हमें Sixty one point three nine seven है तो sixty one point four zero लिख सकता हूँ, तो sixty one point four zero किया। लेकिन इसका क्वाड्रेंट कैसा रहेगा, एक्स कैसा आया था यहाँ पर, एक्स निगेटिव आया है और वाई कैसे आया, पॉजिटिव आया, एक्स निगेटिव वाई पॉजिटिव, कौन सा क्वाड्रेंट होगा, सेकंड क्वाड्रेंट होगा। तो उसके कारण यहाँ पर मुझे सेकंड क्वाड्रेंट का सिंबल देना है। तो इस क्वेश्चन में support reaction के तौर पर कौन कौन सा क्या क्या था, रोप, रोप था, था रोप था और क्या था, हिंज सपोर्ट था एट पॉइंट बी, तो वो दोनों हम लोगों ने कैलकुलेट कर दिया है। लास्ट में क्या लिखा था यहाँ पर बीच में, here load W B and tension in wire will be same रहेगा ना, क्योंकि देखो डायग्राम किस तरीके से थी, ये जो डायग्राम थी सी, उसके आगे पुली के ऊपर बाजू में डब्ल्यू बी लोड था, राइट। तो ये और फ्रिक्शनलेस पुली थी बाय डिफॉल्ट, अगर फ्रिक्शन पुली के बारे में कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं दी थी तो इसका मतलब हम लोगों को पुली को कैसा कंसिडर करना था, फ्रिक्शनलेस कंसिडर करना था, ठीक है। तो इस टी के अंदर क्या आया हुआ रोप, टी के अंदर जो रोप था उसके अंदर आया हुआ टेंशन हम लोगों ने निकाला ना, तो वही टेंशन क्या रहेगा, डब्ल्यू बी इस लोड के अंदर रहेगा, ठीक है। तो इसके कारण ऐसा स्टेटमेंट आएगा लास्ट में, since, since load W B and tension, tension in wire, since load W is equal, is equal, is equal, therefore W B इस लोड के अंदर आने वाले फोर्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ऊपर से पता चलेगी हमें one five seven zero point three nine, one five seven zero point three nine newton, जो कि कितनी है वायर के अंदर आने वाले टेंशन की जितनी ही है, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद अभी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, a compound beam A B C is loaded and supported as shown, find support reaction, note B is an internal hinge. यानी कि देखो ये फिक्स सपोर्ट दिख रहा है, ये दीवार के अंदर ये मतलब फिक्स की हुई है ना ये Beam ए बी सी, इस तरीके का ये सिंबल हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर तीन support reaction हो गए, एच ए, वी ए और मोमेंट एट पॉइंट ए, क्योंकि ये फिक्स सपोर्ट है, फिक्स सपोर्ट का ये सिंबल दिख रहा है, ठीक है। यानी कि दीवार में ये A B C beam fix की हुई है ऐसा दिख रहा है। और इस Beam के ऊपर यूडीएल आया हुआ है, यूडीएल की वैल्यू कितनी है, 15 न्यूटन पर मीटर, वो पूरे Beam के ऊपर एक्ट कर रहा है ए टू लेकर सी पॉइंट तक, यानी कि Beam की लेंथ कितनी है one plus three four, four ये four plus two six metre length है ना ये Beam की, उस पूरे लेंथ के ऊपर 15 न्यूटन पर मीटर का ये यूडीएल, यूडीएल यानी कि यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड एक्ट कर रहा है। और पॉइंट बी कैसा है, इंटरनल हिंज है, यानी कि इसके अंदर दो support reaction होगी, एच बी और वी बी। तो हम लोग क्या करेंगे, और पॉइंट यहाँ पर ए के आगे एक मीटर डिस्टेंस छोड़ने पर ये 400 न्यूटन का इंक्लाइन फोर्स आया, जिसकी वैल्यू कितनी है, 60 डिग्री है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, support reaction कौन से कौन से निकालने, सी पॉइंट पे रोलर सपोर्ट आया तो वहाँ पर क्या होगा, एक वर्टिकली support reaction आ जाएगा, जो कि उसके बेस को कैसा होगा, परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि वहाँ पर रोलर सपोर्ट है। तो support reaction कौन सी कौन सी, यहाँ पर एच बी वी बी, यहाँ पर R C reaction at point C, एच ए वी ए और ये मोमेंट एट पॉइंट ए। तो ये सारे support reaction निकालने। तो उससे पहले क्या करना होगा मुझे, टू राइट या फिर टू फाइंड support reaction निकालना होगा। तो ये वो स्टेटमेंट आ जाएगी टू फाइंड support reaction, ठीक है। इतना लिखा हम लोगों ने, टू फाइंड support reaction इतना लिख दिया। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है। इसके बाद क्या करेंगे हम लोग, drawing, drawing F B D लिखना होगा। क्या कर लिखना होगा, ड्राइंग एफ बी डी। अभी यहाँ पर इस Beam के अंदर ए बी सी, इस Beam के अंदर बी ए इंटरनल हिंज है, तो उसके कारण मैं क्या करूँगा, isolating the bar B C या फिर Beam बी सी, ऐसा लिख लेंगे हम लोग। क्या करेंगे, isolating, isolating Beam B C, ठीक है, isolating beam B C and drawing its free body diagram, and drawing, drawing its free body diagram, ठीक है। तो हमें क्या करना है, Beam बी सी को आइसोलेट करना है, यानी कि सेपरेट करना है, और उसका क्या निकालना है, उसका फ्री बॉडी डायग्राम का निकालना ले, लेना है, ठीक है। अभी देखो पॉइंट बी पर क्या क्या आ रहा है, हिंज सपोर्ट आ रहा है, यानी कि वहाँ पर एच बी और वी बी होगा। बी सी के ऊपर यू डी एल भी होगा ना, अगर बी सी को आइसोलेट करेंगे तो बी सी के ऊपर यू डी एल भी होगा। उस यू डी एल की वैल्यू कितनी होगी, फिफ्टी न्यूटन पर मीटर से ही चेंज होगी, और वो कितने लीटर कितने डिस्टेंस के ऊपर एक्ट कर रहा है, वो वाला यू डी एल टू मीटर पे एक्ट कर रहा है, ठीक है। तो बी सी इस Beam के ऊपर आने वाला सिंगल पॉइंट लोड कितना हो जाएगा, fifty into two that is hundred, और वो एक्ट कहाँ पे करेगा, बी सी के एग्जैक्टली सेंटर पे एक्ट करेगा। इतना समझ में आ रहा है। और पॉइंट सी पे कैसे रहेगा, रिएक्शन एट सी, यानी कि एक वर्टिकल support reaction आएगा और एच बी पे एच बी और ये वी बी ये support reaction आ जाएगा। तो इसका फ्री बॉडी डायग्राम मैंने यहाँ पर बनाया है। तो कोई इस रेक्टेंगल के अंदर मैं सिर्फ एफ बी डी ये वर्ड लिख लेता हूँ, जिसका फ्री बॉडी डायग्राम मैंने इस पेज पे बनाया है। तो सिर्फ बी सी को अभी मुझे कॉन्सेंट्रेट करना है। देखो इस तरीके से रहेगा, H B V B, B और सी के बीच में एक यू डी एल था फिफ्टी न्यूटन पर मीटर का, जो कि टू मीटर स्पैन पे आया होता, तो उसका सिंगल पॉइंट लोड कितना हो जाएगा, fifty into two that is hundred. Act कहाँ पे करेगा, बी सी के एग्जैक्टली सेंटर में। B to C distance two था, तो यहाँ से वन मीटर डिस्टेंस छूटा और वहाँ से वन मीटर डिस्टेंस छूटा, और सी पॉइंट पे आर सी support reaction. तो सबसे पहले यहाँ से support reaction find out कर देंगे, that is H B V B और ये आर सी फाइंड आउट करेंगे। इस वाले डायग्राम में एच बी के अलावा कोई हॉरिजॉन्टल फोर्स है क्या, एच बी के अलावा कोई हॉरिजॉन्टल फोर्स है नहीं, इसका मतलब एच बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। ये एफ बी डी की जगह पे आपने क्या कंसिडर करना है, ये जो हाथ में अभी मैंने एफ बी डी रखा है उसको कंसिडर करना है। तो उसको अगर हम लोग कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम यूज़ करनी होगी, ठीक है। तो लेट क्या लिखा, summation F X is equal to zero. तो सिर्फ एच बी फोर्स है तो एच बी इक्वल टू कितना लिखना होगा, होगा मुझे डायरेक्टली जीरो लिखना होगा। उसके बाद क्या करेंगे हम लोग डायग्राम में, and And summation F Y is equal to zero, vertical forces. तो ये वी बी ऊपर की तरफ माइनस ये हंड्रेड नीचे की तरफ आएगा और ये प्लस आर सी, ठीक है, इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। इसको लिखेंगे इक्वेशन नंबर, या फिर उसके आगे क्या हो जाएगा, ये V B plus R C is equal to hundred. इसको लिख देता हूँ इक्वेशन नंबर वन। इतना क्लियर हो गया। And summation of moment of all forces about any point कितना होता है, ज़ीरो होता है। तो मोमेंट वाला पॉइंट मैंने कौन सा कंसिडर किया, पॉइंट बी कंसिडर कर दिया। ये डायग्राम है। एच बी और वी बी का मोमेंट अबाउट पॉइंट बी कैसा हो जाएगा, ज़ीरो, क्योंकि वो दोनों फोर्सेस पॉइंट बी से पास हो रहे हैं। हंड्रेड न्यूटन का फोर्स अबाउट पॉइंट बी कैसे घूम रहा है, क्लॉकवाइज, तो उसका नेचर कैसा हो जाएगा, प्लस, तो प्लस हंड्रेड इंटू हंड्रेड न्यूटन के फोर्स के लाइन ऑफ एक्शन का बी से डिस्टेंस कितना है, वन है, तो हंड्रेड इंटू वन माइनस ये R C force about point B कैसे घूम रहा है, उल्टा, यानी कि उसका नेचर कैसा होगा घूमने का, एंटी क्लॉकवाइज होने के कारण माइनस देना होगा, और उस फोर्स उस फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन का पॉइंट बी से डिस्टेंस कितना है, टू है, तो minus R C into two is equal to zero. Right side में टू आर सी जाएगा, पीछे क्या रहेगा, हंड्रेड टू आर सी। तो यहाँ पर आर सी की वैल्यू कितनी मिली, fifty newton. Therefore R C is equal to, directly लिख सकता हूँ मैं, fifty newton is equal to. इतना क्लियर है। इसके बाद फ्रॉम इक्वेशन वन हमें क्या मिल जाएगा, वी बी की वैल्यू मिल जाएगी। तो from one, from equation one, from equation one क्या मिल जाएगा, डायरेक्टली वी बी मिल जाएगा ना। वी बी कितना आ जाएगा, देखो आर सी कितना है फिफ्टी, ये फिफ्टी राइट साइड जाएगा क्या होगा माइनस फिफ्टी, तो वी बी भी कितना मिल जाएगा, फिफ्टी न्यूटन मिल जाएगा। एच बी तो आया ही नहीं, ठीक है। तो इतना हो जाने के बाद अभी कौन सा डायग्राम कंसिडर करना है, इनिशियल वाला। Now consider beam A B, ठीक है, now consider consider beam A B, ठीक है। Now consider beam A B and drawing its free body diagram and and drawing drawing its free body diagram. तो ये एफ बी डी इतना ही कंसिडर किया, ठीक है। तो रेक्टेंगल में अगेन मैंने एफ बी डी ये वर्ड लिखे, एफ बी डी ये वर्ड लिखे, और इस रेक्टेंगल में लिखे हुए एफ बी डी की जगह पे मुझे दूसरा F B D diagram consider करना है, वो किसके लिए रहेगा, ए से लेकर बी तक के Beam के पार्ट के लिए रहेगा, जहाँ पर ए पॉइंट पे तीन support reaction लगे, एच ए, वी ए और moment at point A. A से लेकर बी तक का ये यूडीएल कितना है, फिफ्टी न्यूटन पर मीटर है, वो कि कितने मीटर पे कितने मीटर पे एक्ट कर रहा है, वन प्लस थ्री यानी कि फोर मीटर पे एक्ट कर रहा है। तो फिफ्टी इंटू फोर कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड। वो एक्ट कहाँ पे करेगा, ए बी के एग्जैक्टली सेंटर वाले पॉइंट पे, यानी कि ए से कितना डिस्टेंस दूर, टू मीटर डिस्टेंस दूर। और ए के आगे वन मीटर के पर एक इंक्लाइन फोर्स रहेगा जिसकी वैल्यू कितनी होगी, फोर हंड्रेड न्यूटन, और उसका इंक्लिनेशन कितना है, सिक्सटी डिग्री है। तो इसका मतलब, और देखो पहले बी से बी टू सी एक लोड था ना, एच बी, एच बी तो आया नहीं था हिंज सपोर्ट में, वी बी आया था। वी बी कैसे लिया था हम लोगों ने, बी टू सी इस डायग्राम में ऊपर की तरफ लिया था ना, तो काउंटर बैलेंस कर, करना होगा जब हम लोग ए से लेकर बी तक का Beam कंसिडर करेंगे। तो पहले वाले बी सी वाले पार्ट में वी बी कैसा था, नीचे से ऊपर जा रहा था, तो ए बी वाले पार्ट कंसिडर करते वक्त वी बी वाला फोर्स कैसा कंसिडर करना होगा, ऊपर से नीचे करना होगा, क्योंकि पहले वाले केस में नीचे से ऊपर किया तो अभी ऊपर से नीचे, क्यों? क्योंकि काउंटर बैलेंस करने के लिए, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है। तो देखो नेक्स्ट जो फ्री बॉडी डायग्राम होगा Beam ए बी के लिए वो इस तरीके से आ जाएगा। मैं बता देता हूँ, देखो उस पर चेंजेस क्या करने होंगे। देखो Beam ए बी का फ्री बॉडी डायग्राम इस तरीके से रहेगा, H A V A at ये A point, moment at point A, और वन मीटर डिस्टेंस के आगे इंक्लाइन फोर्स फोर हंड्रेड न्यूटन का, जिसका इंक्लिनेशन कितना है सिक्सटी डिग्री। ए से लेकर बी तक का डिस्टेंस कितना था, टोटल फोर था ना, तो उसके एग्जैक्टली सेंटर वाले पॉइंट पे यानी कि दो टू मीटर का डिस्टेंस छोटे पर टू हंड्रेड न्यूटन का फोर्स, वो कैसे आया, फिफ्टी न्यूटन पर मीटर की यूडीएल की वैल्यू इंटू टोटल डिस्टेंस यहाँ से ए से लेकर बी तक का फोर, तो fifteen to four two hundred newton single point load बनाइए। और इसके आगे टू मीटर डिस्टेंस पे कितना है, बी पॉइंट है, और बी पॉइंट पे काउंटर बैलेंस करने वाला वी बी का फोर्स ले लिया। तो ये अभी इसका काम हो गया। तो इसी डायग्राम को देखते हुए हमें कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम यूज़ करनी है। तो यहाँ पर लेट समेशन एफ एक्स कितना यूज़ करेंगे, let summation F X is equal to zero. तो हॉरिजॉन्टल फोर्सेस कितने हैं इस डायग्राम के अंदर, दो फोर्सेस दिख रहे हैं ना, हॉरिजॉन्टल फोर्सेस एच ए और ये फोर हंड्रेड न्यूटन का इंक्लाइन फोर्स का भी एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। तो जो ये फोर्स, ये फोर्स फोर हंड्रेड न्यूटन का इंक्लाइन फोर्स थर्ड क्वाड्रेंट में जा रहा है, तो उसका एक्स कंपोनेंट कैसा होगा, निगेटिव होगा। तो ये लिखा H A minus four hundred cos sixty. इसके अलावा कोई हॉरिजॉन्टल फोर्स है क्या डायग्राम के अंदर, नहीं है। तो इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, जीरो। देयरफॉर एच ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये H A is equal to क्या लिख सकते हैं हम लोग, H A is equal to four hundred cos sixty लिख सकते हैं। कॉस सिक्सटी कितना होता है, हाफ होता है, यानी कि एच ए कितना हो जाएगा टू हंड्रेड, यूनिट रहेगा उसका न्यूटन, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, and summation F of Y करना होगा, and summation F F Y equal to zero. कितने वर्टिकल फोर्सेस, ये वी ए ऊपर की तरफ वी ए लिखा, minus four hundred sine sixty लिखा, माइनस टू हंड्रेड लिखा, और ये V B, V B minus की लिखा क्योंकि ऊपर से नीचे आ रहा है ना तो माइनस वी बी, लेकिन वी बी लिख दिया, ठीक है। इज इक्वल टू कितना होगा जीरो। वी बी की वैल्यू पता है तो उसको भी पुट कर देता हूँ, V A minus four hundred sine sixty minus two hundred, V V B की वैल्यू कितनी थी माइनस माइनस वी बी की वैल्यू फिफ्टी थी तो माइनस फिफ्टी, क्योंकि ऊपर से नीचे रहा तो माइनस। इन सबको मैग्नीट्यूड को कैलकुलेट करने पर वो जो भी होगा वो राइट साइड में जाएगा तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, प्लस हो जाएगी। तो डायरेक्टली मैं यहाँ से वी ए की वैल्यू कितनी आ रही है वो लिख सकता हूँ, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर वी ए की वैल्यू कितनी आ रही है हमें five ninety six point four one आ रही है, five ninety six point four one unit रहेगा न्यूटन। इसके बाद क्या करना होगा, summation of moment of all forces about any point कितना कंसिडर करना है, जीरो कंसिडर करना है। तो नेक्स्ट स्टेप हो जाएगी इसके बाद वाली, तो उसको लिख लेते हैं।
Summation of moment of all forces about any point, तो वो एनी पॉइंट वाला पॉइंट मैं कंसिडर करता हूँ, कर देता हूँ ए एंड लिखा summation of moment of all forces about A consider कर दिया इक्वल टू जीरो। तो ए पॉइंट से पास होने वाले एच और वी ए का मोमेंट तो जीरो आ जाएगा। वहाँ पर एक ऑलरेडी मोमेंट है जिसको हम लोगों ने एंटी क्लॉकवाइज लिया, तो उसको क्या लिखना होगा, माइनस एम ए करना होगा। और ये 400 न्यूटन के फोर्स का अगर रिजॉल्व होते हैं तो उसका एक्स कंपोनेंट तो ए पॉइंट से पास होगा, उसका वर्टिकल कंपोनेंट डाउनवर्ड जाएगा ना, यानी कि उसका नेचर कैसा हो जाएगा, अबाउट पॉइंट है घूमने वाला क्लॉकवाइज, और उस फोर्स की वैल्यू कितनी है, plus 400 sine sixty into perpendicular distance इस फोर्स के लाइन ऑफ एक्शन का ए से कितना है, 1 है, तो इंटू 1 लिखना होगा। उसके बाद ये 200 न्यूटन का फोर्स अबाउट पॉइंट है कैसे घूम रहा है क्लॉकवाइज, और डिस्टेंस कितना है उसका लाइन ऑफ एक्शन का ए से 2 है, तो plus two hundred into two plus two hundred into two. उसके बाद ये वी बी फोर्स क्लॉकवाइज ही घूम रहा है अबाउट पॉइंट है, और जिसका डिस्टेंस कितना है पॉइंट ए से टोटल डिस्टेंस 4 है, प्लस वी बी इंटू फोर कर दिया, ठीक है। इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, राइट साइड पे जीरो हो जाएगा। वी बी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, ये 400 साइन सिक्सटी इंटू वन फोर हंड्रेड sine sixty होगा, ये टू हंड्रेड टू कितना हो जाएगा 400 हो जाएगा, ये minus M A right side जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस एम ए, तो उसको नेक्स्ट स्टेप में कर देते हैं। ये 400 sine sixty into one four hundred sine sixty लिखा, प्लस टू हंड्रेड इंटू टू कितना लिख दिया 400 लिख दिया, प्लस वी बी की वैल्यू कितनी थी 50 थी, 50 into four is equal to zero. ये minus M A right side जाएगा तो क्या होगा प्लस एम ए हो जाएगा, उसको मैं लेफ्ट साइड में लिख लेता हूँ और इस नंबर को कैलकुलेट कर देते हैं। इस नंबर को कैलकुलेट करने पर मोमेंट आ जाएगा जो कि उस Beam के अंदर होगा, वो जो कि जो भी वो, वो भी support reaction का एक पार्ट है, तो उसको निकाल देते हैं हम लोग, कितना आता है देख लेता हूँ। तो ये टोटल मोमेंट कितना आ रहा है देखो कैलकुलेट करने पर nine forty six point four one, nine forty six point four one. Unit क्या रहेगा न्यूटन मीटर रहेगा, ठीक है। तो कितने support reaction थे, इंटरनल हिंज था एच बी और वी बी, एच बी तो जीरो हो रहा है, वी बी आया और वी बी आने के बाद आर सी support reaction निकाला हम लोगों ने, आर सी support reaction निकालने के अलावा हम लोगों ने क्या निकाला एच ए और ये एच ए और ये वी ए भी निकाला और ये मोमेंट एट पॉइंट ए भी निकाला, ठीक है। इतना क्लियर हो रहा है। तो हम लोग यहाँ से आर ए भी निकाल सकते हैं, लेकिन आर ए निकाला नहीं निकाला तो भी चलेगा। तो यहाँ पर ये हमारा थर्ड क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है इक्विलिब्रियम इस चैप्टर के ऊपर। अगर किसी कंसेप्ट में या फिर प्रॉब्लम में आपको डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में इन्फॉर्म कर देना। वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो वीडियोस को लाइक भी कर दो और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर देना। चैनल पर नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय और टेक केयर।